नमस्ते दोस्तों आज की इस नई वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और आज के इस क्विक वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाल्या मेंटर टैब्रेट की जिससे आपको इस टैब्रेट के बारे में वो सभी जरुरी जानकाने मिल जाएगी जो आपको इसके इस्तेमाल से पहले होने बहुत ही ज़रूरी है। वैसे मेंटट का प्लेन और डीयस यानि डबल स्टेंथ वाला सिरब भी आता है। लेकिन यहां हम सिरु टैब्लेट की बात करेंगी। तो वीडियो को अंतर तक ज़रूर देखते रहे क्योंकि यह वीडियो आपके बहुत सारे कन्फिजन्स को दूर करने वाली है। तो दोस्तों हिमाला मेंटट एक वाइड रेंज ब्रेन टॉनिक के रूप में इस्तिमाल किया जाता है। यह मेंटल फटीग यानि मानसिक थकान के लिए ब्रेन के कोगनिटिव फंक्शन को इंप्रूब करने के लिए इस्तिमाल होता है। एंग्जायेटिक के लिए भी डॉक्टर इसे प्रिस्काइब करता है। स्ट्रेस यानि तनाव और डिप्रेशनी अवस्ता में भी इसका इस्तमाल लाबदायक साबित होता है। इसके अलावा यह एकाग्रता यानि फोकुस को इंप्रूब करने के लिए भी काम आता है। बढ़ती उम्र के साथ साथ कम होने याददाश के लिए भी इसका उप्योग होता है। तो अब बात करते हैं मिंटर टैबलेट के कंटेंड्स की। इसके कंटेंड्स की बात करें तो इसमें ब्राम्ही, अश्वगंधा और मंडूक परनी शामिल है। ब्राम्ही तनाव के लिए और दिमाग की शान्ती के लिए काफी अच्छा काम करती है। मंडूक परनी एक ऐसी वनस्पती है जो मस्तिष के पेशियों विशेशकर नियूरान की हाइपर सेंसियोटी को कम करके मिर्गी जैसी बीमार में फाइदा पहुचाती है। इससे ब्रेन की कोगनिटीव पावर इंक्रीज होती है। अर्श्वगंदा मानसिक तनाव और मूड स्टैबलेजर के रूप में काफी अच्छा काम करती है। बहुत सारी लोग इसे एक्जाम के पहले पढ़ाई को ध्यान में रखने के लिए लेती है। लेकिन पढ़ाई को ध्यान में रखने में इसका कुछ खास लाव नहीं देखा गया है। इसका काम मेंटल स्ट्रेस पे अच्छा दिखाई देता है। और इससे नीन आने में भी थोड़ी मदद में थी है। किसे भी बड़ी मांशिक बीमारी में इसके सेवन से कुछ सिधा फाइदा नहीं देखा जाता है। लेकिन मुख्य आउशोदियों के साथ इसे सहयक के रूप में लिया जा सकता है। तो आप जानते हैं मेंटल टैबलेट को कैसे लिया जा सकता है। इसका एक टैबलेट दिन में दो बार कुछ खाना खाने के बाद पाने के साथ लिया जाता है वैसे आपको stress या फिर mental fatigue जादा है तो आप इसके दो टैबलेट भी ले सकते हैं वरना एक टैबलेट दिन में दो बार से भी काम चल जाएगा मेंटेट के कोई भी नोन साइड इफेक्ट नहीं है लेकिन इससे लेने के बाद कुछ लोगों में थोड़ा गैस महसुस हो सकता है कुछ लोगों में सिर में भारी पन भी देखा गया है इससे प्रिगनेट महिलाओ और दूद प्यारने माताओ को बिना डॉक्टर के सला से नहीं लेना चाहिए डायबिटीज या फिर हार्ट डिस्क की तकलिफा लोगों में भी अपने डॉक्टर के सला के बाद ही इससे लेना चाहिए तो दोस्तो ये था एक क्विक रिव्यू हिमाला के मेंटर टैप्लेट का आपको इसके बारे में और कुछ जानकारी चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिश्में देगे लिंक पर जरूर चेक करें वहां से आपको इसकी बाकी जानकारी मिल जाएगे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें हम बहुत ही जल्दी एक ऐसे ही यूस्वी वीडियो के साथ फिर से लोटेंगे तब तक के लिए टेक केर